नमस्कार, हिंदी प्रतियोगिता यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं सितंबर मंथ के Current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, हिमाचल में 2020 के मुकाबले 2021 में प्रदेश में सुसाइड का ग्राफ कितने फीसदी अधिक रहा है? तो वो रहा है तीन दशमलव सात प्रतिशत। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है। अगला प्रश्न है, हाल ही में झाकड़ी विद्युत स्टेशन ने 19 अगस्त 2022 को डैश मिलियन यूनिट का दैनिक विद्युत का एक नया कीर्तिमान स्थापित कर लिया है। तो वो रहा है उनतालीस दशमलव पाँच दो छः million unit. Option number C इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, himachal pradesh में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे कहाँ निर्मित हवाई अड्डा कहाँ निर्मित किया जा रहा है? तो वो मंडी में किया जा रहा है। ऑप्शन नंबर मंडी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, बिलासपुर में गोविंद सागर में डूब चुके रंग महल का निर्माण किसने कराया था? तो वो विजय चंद ने करवाया था। अगला प्रश्न, कुल्लू के सेवबाग में पहला सेब का पेड़ लगाने वाला स्थानिक कृषक कौन था? तो वो पाधा बंसीलाल थे। अगला प्रश्न है, हिमाचल में आबकारी और कराधान विभाग ने अगस्त माह में कितने करोड़ रुपए जीएसटी के संग्रहण लिया है? तो वो लिया गया है तीन सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, himachal pradesh ने जल शक्ति नीति का गठन किस वर्ष किया? तो उन्होंने 2006 में इसका गठन किया है himachal pradesh ने। ऑप्शन नंबर सी डी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, हाल ही में himachal pradesh के किस जिला के सरकारी उच्च विद्यालय नौरंगाबाद में शनिवार को 20 फीट लंबा, एक एक फीट मोटा और तरतालीस किलो वजनी स्याही वाला पेन शक्ति स्थापित किया गया? तो वो सिरमौर में स्थापित किया गया। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, प्रदेश पुलिस मुख्यालय ने साल 2021 के दौरान उत्कृष्ट कार्य करने वाले कितने पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को शुक्रवार को डीजीपी डिस्क अवार्ड देने के निर्देश जारी किए हैं? तो वो 112, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, प्रदेश के ऊना जिले में कितने करोड़ की लागत से बल्क ड्रग ड्रग पार्क का निर्माण किया जाए जाएगा? तो वो ग्यारह सौ नब्बे पॉइंट टू फाइव इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, हाल ही में himachal pradesh के जिला सिरमौर के सरकारी उच्च विद्यालय नौरंगाबाद में शनिवार को 20 फीट लंबा, एक फीट मोटा और तिरतालीस किलो वजनी स्याही वाला पेन शक्ति स्थापित किया गया। इसे बनाने में कितना समय लगा? तो इसे बनाने में तीन महीने लगे थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है।
अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री शोध प्रोत्साहन योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो वो हिमाचल प्रदेश है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में आईटी विभाग ने पिछले वित्त वर्ष के दौरान ऑनलाइन डिलीवरी के लिए हिमाचल ऑनलाइन सेवा पोर्टल में कितनी नई सेवाएँ शामिल की है? तो इकतीस नई सेवाएँ जो है इसमें शामिल की गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। हिमाचल प्रदेश का पहला अटल आदर्श विद्यालय किस स्थान पर बनकर तैयार हो गया है? तो वो मंडी में, मढ़ी में हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में प्रदेश के डिपुओं में ई के वाई सी की के कमीशन के लिए सरकार ने कितने करोड़ रुपए का बजट जारी किया है? तो वो एक करोड़ रुपए का बजट जो है इसके लिए जारी किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, अपहरण के मामले राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो नई दिल्ली द्वारा भारत में अपराध 2021 में प्रकाशित आंकड़ों के अनुसार हिमाचल प्रदेश ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो उसने पहला स्थान हासिल किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में डॉक्टर आरुषि जैन को प्रतिष्ठित इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस में नीति निदेशक के रूप में नियुक्ति, नियुक्त किया गया। इसका संबंध प्रदेश के किस स्थान से है? तो इनका संबंध जो है शिमला से है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, जिला कुल्लू के पिरडी में कौन सी राष्ट्रीय राफ्टिंग चैंपियनशिप होगी? तो आठवीं, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में किस विभाग का मेगा जागरूकता कार्यक्रम दर्ज हुआ है? तो वो आबकारी विभाग है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हिमाचल प्रदेश में मत्स्य क्षेत्र का पहला एक्वा पार्क कहाँ विकसित किया जाएगा? तो वो कुल्लू में विकसित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में देश के पहले एंटीबायोटिक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के निर्माण को लेकर प्रक्रिया कहाँ शुरू की, शुरू हो गई है? तो वो बद्दी में शुरू हुई है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, प्रदेश के ऊना जिले में कितने करोड़ की लागत से बल्क ड्रग पार्क का निर्माण किया जाएगा? तो वो किया जाएगा ग्यारह सौ नब्बे दशमलव दो पाँच। अगला प्रश्न, हाल ही में हिमाचल प्रदेश के जिला सिरमौर के सरकारी उच्च विभाग नौरंगाबाद में शनिवार को कि, को 20 फीट लंबा, ये प्रश्न पहले भी रिपीटेड क्वेश्चन है कि इसको बनाने में जो तीन महीने लगे थे। अगला प्रश्न, हिमाचल प्रदेश में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत कब से प्रदेश में टीबी मुक्त हिमाचल अभियान चलाया जाएगा? तो वो 12 सितंबर से चलाया गया है। अगला प्रश्न, himachal pradesh के किन जिलों को ड्रैगन फ्रूट की खेती के लिए चुना गया है? तो वो कांगड़ा और ऊना है, जहाँ पर ड्रैगन फ्रूट की खेती होगी। अगला प्रश्न, आज़ादी का अमृत महोत्सव के कार्यक्रम के तहत अंतर्राष्ट्रीय साहित्य उत्सव का आयोजन himachal pradesh के किस शहर में हुआ था? तो वो शिमला में हुआ है। ऑप्शन इसमें नहीं दिए गए हैं। अगला प्रश्न है, चिंतामणि भट्ट द्वारा रचित संस्कृत ग्रंथ शुक्र सप्तति का फारसी अनुवाद कर उसका नाम तुतीनामा किसके द्वारा रखा गया था? तो वो ख्वा ख्वाजा जिया उद्दीन नक्शवी थे। ऑप्शन नंबर ऑप्शन नहीं है। अगला प्रश्न, हाल ही में 104 वर्षीय स्वतंत्रता सेनानी जैसी राम का मंगलवार को निधन हो गया, उनका संबंध प्रदेश के किस जिला से था? तो उनका संबंध कांगड़ा से था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। मत्स्य आखेट के पहले दिन राज्य के जलाशयों में कितने मीट्रिक टन मत्स्य उत्पादन दर्ज किया गया है? तो वो छब्बीस दशमलव सात तीन तीन मीट्रिक टन जो है मत्स्य उत्पादन किया गया था। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि के अंतर्गत himachal pradesh को केंद्र सरकार से कितने करोड़ रुपए की राशि जारी की गई है? तो वो 200 करोड़ रुपए की राशि जो है जारी की गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने किस समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने का बहुप्रतीक्षित फैसला लिया है? तो वो हाटी समुदाय है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। आगे है, हाल ही में himachal pradesh सरकार ने किन जिलों दो नए रेंज स्तरीय साइबर अपराध पुलिस स्टेशन स्वीकृत किए हैं? तो वो मंडी और धर्मशाला को किए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में 2500 करोड़ लोन लेने के बावजूद सरकार, राज्य सरकार ने एरियर के भुगतान पर फिलहाल कितने करोड़ खर्च करना है? तो कितने करोड़ रुपए खर्च करने के लिए दिए हैं? तो वो 1200 करोड़ है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में शिमला में वाहनों की भीड़ का प्रदूषण कम करने के लिए कितने करोड़ रुपए अनुमानित लागत की अभिनव शहरी परि, परिवहन रज्जू मार्ग परियोजना का खाका तैयार किया गया है? तो पंद्रह सौ छियालीस दशमलव चार जीरो करोड़ रुपए जो है इसमें इस परियोजना को तैयार करने के लिए जो है बजट तैयार किया गया है। अगला प्रश्न, himachal pradesh में इस बार मंडी मध्यस्थता योजना के तहत सेब की रिकॉर्ड खरीद हुई है। पहली बार himachal pradesh में एम आई ए एस यानी मंडी मध्यस्थता योजना के तहत कितने हज़ार मीट्रिक टन सेब खरीदा गया है? तो वो तेईस हज़ार मीट्रिक टन सेब खरीदा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में himachal pradesh में बरसात में हुए नुकसान की भरपाई के लिए केंद्र सरकार ने कितने रुपए करोड़ रुपए की राशि दी गई है, जारी की है? तो वो 200 करोड़ रुपए की राशि जो है इसमें जारी की गई है।
अगला प्रश्न है, एचपी शिवा परियोजना के तहत क्षेत्र की सतारह पंचायतों की 233 हेक्टेयर भूमि को लगभग कितने करोड़ खर्च कर उपजाऊ उपजाऊ भूमि के रूप में परिवर्तित किया जाएगा? तो वो 500 करोड़ रुपए की राशि जो है इसमें खर्च की जाएगी। अगला प्रश्न, पाँच अक्टूबर से होने शुरू होने वाली, जो पाँच अक्टूबर को शुरू हुई थी, अंतर्राष्ट्रीय कुल्लू दशहरा उत्सव के तीसरे दिन सात अक्टूबर को महानाटी का आयोजन किया गया था। तो रथ मैदान में जिले की करीब कितनी महिलाएँ धातु पट्टू और अन्य पारंपरिक प्रधान में सजकर भाग, इन्होंने कितनी औरतों ने भाग लिया था? तो वो आठ हज़ार औरतें थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड और himachal pradesh की सीमा पर यमुना नदी की सहायक टोंस नदी पर प्रस्तावित राष्ट्रीय महत्व की परियोजना को लेकर केंद्र सरकार से इनपुट पावर लागत कितने रुपए प्रति किलोवाट ओवर पर स्थित करने का आग्रह किया है? तो वो दो दशमलव तीन जीरो है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, हाल ही में हिमाचल के किस स्थान में राज्य पर्यटन मंत्रियों का तीन दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन बुधवार को केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी की उपस्थिति में संपन्न हुआ? तो वो धर्मशाला में संपन्न हुआ है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में कैबिनेट ने प्रदेश में कितने नए डिग्री कॉलेज खोलने की मंजूरी दी है? तो वो पाँच डिग्री कॉलेज खोलने की मंजूरी दी गई है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेशनल गेम्स में नेटबॉल खेल में himachal pradesh की महिला टीम भी भाग लेगी। नेशनल गेम्स में नेटबॉल खेल की प्रतियोगिताएँ अहमदाबाद में कब से कब तक खेली गई थी? तो वो 26 सितंबर से 30 सितंबर तक खेली गई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, देश में आज़ादी के अमृत पचहत्तरवें अमृत महोत्सव में निर्वाचन आयोग ने himachal pradesh के अधिकारियों को कितने फीसदी मतदान का लक्ष्य दिया है? तो वो पचहत्तर फीसदी है, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी पचहत्तरवें अमृत महोत्सव में जो है पचहत्तर फीसदी ही मतदान का जो है लक्ष्य दिया गया है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में कितने सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में हर्बल गार्डन बनाए जाएँगे? तो 136 स्कूलों में जो है हर्बल गार्डन बनाए जाएँगे। अगला प्रश्न, जैव विविधता के संरक्षण के साथ वन्य प्राणियों के लिए जीवन रक्षक बने किस नेशनल पार्क में जल्द ही दुर्लभ प्रजातियों में शुमार कस्तूरी मृग की गणना की जाएगी? तो वो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न, प्रदेश में किस स्थान पर जल्द ही बूम बैरियर लगाए जाएंगे? तो वो धर्मशाला और ज्वालामुखी है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में कितने साल बाद शिमला दिल्ली हवाई उड़ान शुरू होगी? तो वो दो साल बाद जो है इसकी उड़ान शुरू होगी। अगला प्रश्न, हिमाचल की दूसरी सबसे लंबी सुरंग कालका शिमला नेशनल हाईवे पर बनेगी, इस सुरंग की लंबाई कितने किलोमीटर होगी? तो इसकी लंबाई जो है दो दशमलव छः छः किलोमीटर होगी। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य ने मंत्रिमंडल ने किस राज्य के मंत्रिमंडल ने प्राथमिक स्कूली बच्चों के लिए ट्यूटर योजना को मंजूरी दी है? तो वो himachal pradesh है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न, हाल ही में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो वो himachal pradesh में आयोजित किया गया है। अगला प्रश्न, हाल ही में नाबार्ड द्वारा चलाए जा रहे रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के तहत himachal pradesh को एक सौ छः दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए की कितने प्रोजेक्ट की मंजूरी मिली है? तो वो एक सौ एक सौ तेरह प्रोजेक्ट हैं। ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, himachal pradesh के किस जिले में जन्मे मयंक वैद्य ने हांगकांग में दस दिन में सबसे तेज समय में दस मैराथन ट्रेडमिल पूरा कर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो वो बिलासपुर से संबंध रखते हैं मयंक वैद्य। तो ये थे सितंबर महीने के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।